दोस्तों, आप ये मेरे हाथ में देखते हो, ये मूली इसको बोलते हैं, आपके क्षेत्र में इसको क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं। और दूसरी चीज़ जो आप देख रहे हो इसको बोलते हैं भिंडी। जो गाय भैंस बच्चा देने के बाद जेर नहीं गिराती तो उसके लिए ये दोनों चीज़ें बड़ी कामयाब हैं। और मैं दावा करता हूं कि यूट्यूब पर आप ये पहली बार सुन रहे होंगे, तो ये कब खिलानी है हमें और ये भिंडी कब खिलानी है और कितनी मात्रा में खिलानी है गाय भैंस की जेर गिराने के लिए। और दोस्तों, किसी भी सूरत में आप कोशिश करें कि गाय भैंस की जेर आपको हाथ से नहीं निकलवानी पड़े, क्योंकि जेर जब पशु के हाथ से निकलवाते हैं तो पशु बड़ा परेशान होता है और उस ब्यात में पूरा दूध नहीं दे पाता, क्योंकि उसकी बच्चेदानी में किसी न किसी प्रकार का कोई न कोई इन्फेक्शन हो ही जाता है। तो आज की इस वीडियो में ये दोनों देसी चीज़ें बताऊंगा मैं। ये सर्टिफाइड है, ये चीज़ें डॉक्टरों के द्वारा रिकमेंड की गई हैं, कोई ऐसे ही हवा में लट चलाया हुआ नहीं है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Farming Guruji यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका दोस्त सुरजीत सिंह। दोस्तों, सबसे पहले बात आती है कि पशु जब बच्चा देता है तो ज़्यादातर पशुपालक और पशुपालकों में भी जो डेयरी फार्म चलाते हैं, जो कमर्शियल रूप से डेयरी फार्मिंग करते हैं, वो लोग तो जानते हैं, लेकिन जो घर में एक दो पशु रखता है वो लोग सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं कि जब पशु बच्चा देता है तो उसको, जिसको क्षेत्रीय भाषा में हम बोलते हैं कि खुरी दिख जाए, और उसको पकड़ के खींचना शुरू कर देते हैं और बड़े गलत तरीके से उसको पकड़ कर खींचते हैं, जिसका नतीजा यह होता है कि पशु अपने समय पर जेर नहीं गिराता। तो मैं ये नहीं कहता कि किसी विशेष स्थिति में हम अपने पशु जब बच्चा दे तो उसको खींचकर उसकी हेल्प कर सकते हैं, लेकिन वो विशेष स्थिति होती है। और विशेष स्थिति क्या होती है कि आपको लगता है कि पशु बहुत ज़्यादा परेशान हो गया और बच्चे के कहीं पैर फंस गए या मुंह फंस गया, तो उस स्थिति में हम उसको खींच सकते हैं, अन्यथा नहीं। साधारण रूप से हमें धैर्य रखना चाहिए। यदि सारी चीज़ें ठीक है, पशु का जो मटिंडी जिसको बोलते हैं वो आ गई, वो फूट गई और उसके बाद खुरी दिखाई देने लगी और बाहर देने लगी, दिखाई देने लगी, तो हमें उसको नहीं खींचना चाहिए। अब बात आती है कि पशु ने ठीक ठाक बच्चा दे दिया तो उसके बाद इन दोनों चीज़ों का क्या काम है। उसका काम ये है कि ये जो मूली है, वैसे तो ये सीजनेबल है, लेकिन जब पशु बच्चा दे दे तो दो घंटे के अंदर हमें ये पूरी एक मूली अपने पशु को खिला देनी चाहिए। जेर गिराने की सबसे अच्छी दवा है इसकी, ये मिट्टी हटाकर इसको साफ करके पत्तों समेत पूरी मूली को अपने पशु को खिला दें दो घंटे के अंदर, यानी बच्चा देने के एक घंटे के बाद और दो घंटे से ज़्यादा ना हो, ये पूरी एक मूली खिला दें। इसको खाने के बाद भी यदि पशु जेर नहीं गिराए तो उसके बाद ये भिंडी है, इसकी कितनी मात्रा लेनी पूरी बात बताऊंगा इसमें भी। ये भिंडी, हरी भिंडी हमें लेनी है, कितनी लेनी है ये हमें डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम लेनी है। और इसमें बीस से पच्चीस ग्राम हम साधारण नमक मिला लेंगे। और नमक वैसे सभी के घर में होता है, ऐसा कोई घर होगा ही नहीं नमक नहीं होगा। नमक भी मिला सकते हैं और गुड़ भी मिला सकते हैं। तो ये सारी भिंडी में नमक या गुड़ मिलाकर अपने पशु को खिला देंगे। यदि चार घंटे तक उसने जेर नहीं डाली है तो ये हमने खिला दी और उसके बाद भी तो दोस्तों इस प्रकार यदि आपका पशु जेर नहीं गिराता तो आप ये देसी उपाय करके भी अपने पशु की जेर गिरवा सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो भाई बहन पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। फ्री ऑफ कॉस्ट है। अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।